अज हम लुग बात करेंगे बच्चो ऑक्सीडेशन अस्टेट ऑफ ग्रोप 50 एलिमेंट यानी 15 ग्रुप के एलिमेंट को ऑक्सीडेशन अस्टेट को देखेंगे और 15 ग्रुप में कौन-कौन एलिमेंट है बच्चो नाइट रोजन है पासफोरस है आरसेनिक है SV है बिसमत है याने ए सात नमबर पर है ए पंदर नमबर है 33 है 51 है 83 है इसका इलेक्रोनी कन्फिग्रेशन अगर देखते है बचो 1H2 2H2 2P3 यानि इसके लास्ट और्विड में इलेक्रोन की संख्या कितना है 5 है यानि ऑक्सिडेशन अस्टेट को एक हो गया माइनस 3 और कहता है इसका फेलेंस इलेक्रोन 5 है और अगर 5 इलेक्रोन को लॉस कर गएगा तो ऑक्सिडेशन अस्टेट क्या हो जाएगा पलस 5 यानि माइनस 3 भी होगा माइनस 2 भी होगा minus 1 भी होगा, 0 भी होगा, plus 1 भी होगा, plus 2 भी होगा, plus 3 भी होगा, plus 4, plus 5 अब बच्चो माइनस 3 किसमें होगा, तो आमोनिया NH3 है, इसमें oxidation, acid nitrogen का निकालेंगे, माइनस 3 आएगा माइनस 2 किसमें है, ता H2N, NH2 जिसको hydrogen बोलते है, माइनस 1 किसमें आएगा, NH2 OH यानि अमोनिया हैड्रोकसाइड, 0 किसमें होगा, जिसमें free state होगा, और free state में N2 molecules रहेगा, हैरे, पलस 1 किसमें होगा बच्चो, दिमाग लगा ये, N2O, जिसको nitrous oxide, laughing gas बोलते हैं, पलस 2 किसमें होगा, N0, nitric oxide, पलस 3 किसमें होगा, HNO, 2, nitrous acid, पलस 4 किसमें होगा, nitrogen dioxide, और पलस 5 किसमें होगा, HNO, 3, हैरे, ये सब ही में निकालेंगे, accurate oxidation नम्मर आपका आएगा, अब बच्चो हम लोग देखते हैं कि nitrogen से phosphorus, यानि ये हो गया, group हो गया, top to bottom, top to bottom, इसमें हम लोग को देखना है, minus 3 oxidation state जो होता है, decrease होता है, क्या होता है, decrease, down, down the group, down the group, यानि उपर से नीचे आएंगे, oxidation state minus 3 decrease होगा, पूछेगा क्या हो, due to, due to increase, increase of size, यानि atomic size, item का size, orbit बढ़ते जाएगा, ये दो है, इसमें आएगा 3 और चार, पांच छे, हैनि, इस पर खाएगा, and metallic, metallic character, metallic character, हैनि, यानि, non metal से metal की ओर आजाएगा, non metallic character घटेगा, metallic character उपर से नीचे, क्या होगा, बच्चों, बढ़ेगा, हैनि, अब हम लोगा आ जाते हैं, plus 3, oxidation state, increase, increase, down the group, यानि, उपर से नीचे आएगे, तो plus 3, oxidation state, जो होगा, आपका increase होगा, क्यों, due to the inert pair effect, plus 5, oxidation state की बात करें, इसको ऐसे कर दीजिए, आसानी समझ में आएगा, plus 5, oxidation state, increase, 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 down the group, अगर नहीं, दिखाई दे रहा है बच्चों, तो मैं बोल भी राम, हैने, ग्रो, अब बच्चों, यहाँ ध्यान दिया जाए, थोड़ा सा, हैने, nitrogen का oxidation state, plus 5 होता है, लेकिन ये, pentahilide, ncl5 कहीं नहीं बलाएगा, हैने, ncl5 कभी नहीं बनाएगा, यह question ncrt में है, देख सकते हैं, तब पुछेगा क्यों नहीं बनाएगा, तो कहता है कि nitrogen का maximum covalency जो होता है, 3 होता है, 4 होता है, 4, 3 covalent bond बनावेगा, covalent bond बनावेगा, और 1 lone pair electron से coordinate bond बनाएगा, यानि maximum covalency इसका क्या हो गया, 4 हो गया, हैने, इसी कारण से जो है, एक टेंटahilide का formation नहीं करता है, लेकिन इसमें और जो जैसे phosphorus हो गया, तो phosphorus का maximum covalency जो होता है बच्चो, maximum covalency इसका जो होता है, पांच होता है, इसलिए PCL 5 बनाता है, पुछ हैगा कैसे 5 होता है, तब phosphorus का electronic configuration अगर सजाते हैं, तो 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5, 3d0, अब electron T orbital से jump करेगा D orbital में, लेकिन nitrogen में तो D orbital होगा नहीं, क्योंकि तीसरा orbit शुरू नहीं हो रहा है, यही कारण है कि phosphorus पेंटahilide बनाता है, और nitrogen जो है, पेंटahilide नहीं बनाता है, इसी के साथ बच्चो दनने,